Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम करने जा रहे हैं हिंदी की worksheet, डेट तीन तारीख, क्लास नाइन्थ, विषय हिंदी, दो बैलों की कथा। प्यारे बच्चों, दो बैलों की कथा पाठ के अगले अंश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दोनों मित्रों का जीवन में पहली बार ऐसा साबिका पड़ा कि सारा दिन बीत जाने पर भी उन्हें खाने के लिए एक तिनका भी ना मिला था। उन्हें समझ ही नहीं आता था कि यह कैसा स्वामी है, इससे तो गया है ही अच्छा था, कम से कम रूखा सूखा तो देता ही था। यहाँ कई भैंसें थीं, कई बकरियाँ, कई घोड़े, कई गधे, पर किसी के सामने चारा न था। सभी जमीन पर मुर्दों की तरह पड़े थे। इनमें कई तो इतने कमजोर हो थे कि खड़े भी नहीं हो सकते थे। सारा दिन दोनों मित्र फाटक पर टकटकी लगाए ताकते रहे, पर कोई चारा लेकर नहीं आया। थक हार कर दोनों ने दीवार की नमकीन मिट्टी चाटनी शुरू की, पर इससे उन्हें क्या तृप्ति मिली। प्रश्न एक, यह दोनों मित्र कौन थे? हीरा और मोती नामक बैल थे। दोनों मित्र इस समय कहाँ थे तथा यह उन्हें क्या बात समझा नहीं आ रही थी? दोनों मित्र कांजीहौज में बंद थे। दोनों को यह बात समझ नहीं आई थी, यह कैसा मालिक है जो जानवरों को खाना पानी तक नहीं देता है। वहाँ और कौन कौन से जानवर थे तथा उनकी क्या दशा थी? वहाँ कई भैंसें, बकरियाँ, घोड़े और गधे थे जिनके पास चारा न था। सभी मुर्दों की तरह जमीन पर पड़े थे। प्रश्न चार, हार थककर बैलों ने भूख मिटाने का क्या उपाय किया? उत्तर, हार थककर दोनों बैलों ने दीवार की नमकीन मिट्टी चाटनी शुरू की। प्रश्न नंबर पाँच, साबिका शब्द का क्या अर्थ है? उत्तर, सरोकार। उत्तर एक, हीरा और मोती नामक बैल थे। आंसर टू, दोनों मित्र कांजीहौज में बंद थे। दोनों को यह बात समझ नहीं आई थी, यह कैसा मालिक है जो जानवरों को खाना पानी तक नहीं देता है। आंसर थ्री, वहाँ कई भैंसें, बकरियाँ, घोड़े और गधे थे जिनके पास चारा न था। सभी मुर्दों की तरह जमीन पर पड़े थे। आंसर फोर, हार थककर दोनों बैलों ने दीवार की नमकीन मिट्टी चाटनी शुरू की। आंसर फाइव, सरोकार। Thank you so much for watching this video. Keep loving guys. मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ।